आज हम बहुत ही स्वादिष्ट भरवा बैंगन की सब्ज़ी बनाएँगे, जो बनकर तो बहुत ही टेस्टी लगती है और हम इसके अंदर प्याज, लहसुन का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे और ना ही हम इसमें काजू, मूंगफली या तिल का यूज़ करेंगे। ये आधा किलो बैंगन लिए हैं, जिन्हें अच्छी तरह से धो लिया है और ये ऊपर वाला पार्ट रिमूव कर दिया है और अगर लंबी डंडी है उन्हें भी कट कर लिया है। अब हम बैंगन को बीच में से कट लगाएँगे और साथ में चेक भी कर लेंगे कि बैंगन के अंदर कोई कीड़ा तो नहीं है। एक बर्तन में पानी डालकर रख लेंगे। बैंगन बहुत जल्दी काले हो जाते हैं तो इस तरह से हम बैंगन को काटने के बाद बैंगन को पानी में डालते जाएँगे जिससे कि बैंगन काले ना पड़ें। और बैंगन को अच्छी तरह से चेक करते जाइए कि बैंगन में कोई भी कीड़ा ना हो। इसी तरह से हम अपने सारे बैंगन को कट कर लेंगे। अब हम masala तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले पाँच टेबल स्पून धनिया पाउडर लिया है। धनिया पाउडर थोड़ा ज़्यादा ही डलता है। ये हम बैंगन का ड्राई masala तैयार कर रहे हैं। साथ में अब हम डाल लेंगे डेढ़ टेबल स्पून सौंफ। ये दरदरी कुटी हुई सौंफ है। सौंफ को हमें हल्का दरदरा ही रखना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच, आधा टेबल स्पून नॉर्मल लाल मिर्च का पाउडर तीखेपन के लिए, डेढ़ टेबल स्पून अमचूर पाउडर और आधा टेबल स्पून जीरा पाउडर। ये masala बनकर बहुत ही टेस्टी लगता है। अब हम एक टेबल स्पून इसके अंदर डाल देंगे हल्दी पाउडर, साथ में टू थर्ड टेबल स्पून नमक। नमक आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और वन फोर्थ टी स्पून हींग का पाउडर। साथ में हम इसमें एक टेबल स्पून बेसन ऐड करेंगे। अब हम इन्हीं मसालों में दो टेबल स्पून सरसों का तेल डाल लेंगे। ये कच्ची घानी वाला सरसों का तेल है और हमें मसालों के अंदर सरसों का तेल ही यूज़ करना है। सरसों के तेल से मसालों के अंदर बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। साथ में हम डाल लेंगे तीन टेबल स्पून दही, जिससे कि मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर अच्छी सी बाइंडिंग नहीं आ रही है, ज़्यादा ड्राई लग रहा है, तो आप थोड़ी सी दही और यूज़ कर लीजिए। masala हमारा बनकर एकदम तैयार है। अब हम जो बैंगन हमने काट कर रखे हैं उसके अंदर अच्छी तरह से दबा दबा कर मसाले को भर देंगे। मसाले को आप अच्छी तरह से हाथ से दबा दबा कर भरिए। जितना अच्छी तरह से masala बैंगन के अंदर भरेगा उतनी ही अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। इस मसाले को आप किसी भी भरवा सब्ज़ी के अंदर यूज़ कर सकते हैं। सब्ज़ी बहुत ही अच्छी टेस्टी बनकर तैयार होती है।
बैंगन भरने के बाद जो मसाला बच गया है वो हमें इसी सब्ज़ी के अंदर यूज़ करना है। अब हम एक कढ़ाई को गैस पर रख लेंगे और दो टेबलस्पून सरसों का तेल डालकर गरम कर लेंगे। ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, इन्हें हम चॉप कर लेंगे। हमें इनके प्यूरी नहीं बनानी है बारीक, चाहे तो आप ग्रेट कर लें, थोड़ा दरदरा ही रखना है। इस तरह से हमें इसका पेस्ट बनाना है, प्यूरी बिल्कुल भी नहीं बनानी है। तेल गरम हो गया है, अब हम इसके अंदर डाल देंगे जीरा। जीरा भुनने के बाद साथ में हम इसके अंदर हींग डाल देंगे। हींग और जीरा भुनने के बाद जो भरवा बैंगन का मसाला हमारा बचा हुआ है वो हम तेल के अंदर डालेंगे और उसे करीब 30 से 40 सेकंड के लिए भून लेंगे। बहुत ज़्यादा देर नहीं भूनना है, मसाला बहुत जल्दी भुनकर तैयार हो जाएगा। साथ में थोड़ी कसूरी मेथी भी डाल देंगे और गैस की फ्लेम एकदम लो रखेंगे। ये देखिए मसाले ने तेल छोड़ दिया है। अब जो टमाटर हमने चॉप किए हैं उन्हें कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। लो फ्लेम पर हम टमाटर को थोड़ा सा पका लेंगे। गैस की फ्लेम हम लो ही रखेंगे और हम थोड़ा सा अब इसके अंदर नमक डाल देंगे। बिल्कुल थोड़ा सा हमें नमक डालना है क्योंकि हमने मसालों के अंदर नमक डाला है। इतना ही नमक हमें डालना है, जो टमाटर हमने डाले हैं वहाँ नमक एडजस्ट हो जाए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है, मेरा सपोर्ट होगा। मसाला हमारा बनकर एकदम तैयार है। ये देखिए मसाले से ऑयल एकदम अलग हो गया है और अब हम इसके अंदर पानी डालेंगे। पानी हमें बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, आधा कप हम इसके अंदर पानी डाल लेंगे। अगर आपको थोड़ा ग्रेवी वाला बैंगन चाहिए तब आप एक कप पानी इसके अंदर डाल लीजिए। पानी हमें डालकर मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी में उबाल आने देंगे। ये सब्ज़ी बनकर बहुत ही टेस्टी लगती है, आप बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करें और इसे बनाना भी बहुत आसान है। अब हम कढ़ाई के अंदर बैंगन डालेंगे और गैस की फ्लेम एकदम लो रखेंगे। पाँच मिनट के लिए हम कढ़ाई को ढक देंगे और पाँच मिनट के बाद बैंगन को चेक कर लेंगे। बैंगन को हल्के हाथों से पलट भी देंगे, जिससे बैंगन और बैंगन के अंदर जो मसाला भरा है वो अच्छी तरह से पककर तैयार हो। गैस की फ्लेम हम लो ही रखेंगे और यहाँ मैं एकदम ड्राई बैंगन बना रही हूँ। अगर आपको थोड़े ग्रेवी वाले बैंगन पसंद हैं तब आप इसमें अभी एक कप पानी और ऐड कर दीजिए और 10 मिनट के लिए वापस हम लो फ्लेम पर बैंगन को ढक कर रख देंगे। अब हम चेक कर लेंगे। 10 मिनट के बाद देखिए बैंगन अच्छी तरह से गल गए हैं। हमारी सब्ज़ी बनकर एकदम तैयार है। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.